दोस्तों, MAHESHWARI RASOI में बनने वाला है आज दो मिनट में दो आलू के साथ बहुत ही tasty और ज़बरदस्त नाश्ता, जो कि खाने में बहुत ही चटपटा है और स्पेशल बात बनाने में आपको हार्डली पाँच से सात मिनट का समय लगेगा। आप इसे हरे धनिया की चटनी या टमाटो केचप किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगेगा, इसलिए प्लीज़ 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 अपने प्यारे प्यारे से कमेंट ज़रूर करें, फ्रेंड फैमिली में शेयर कर दें और साथ ही वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जो बेल आइकन है ना उसे ज़रूर हिट कर दें।
हाय गाइस, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
फ्रेंड, आज का नाश्ता हम बनाएंगे बहुत ही क्विक, तो उसके लिए मैंने दो आलू ले लिए हैं। आलू आपको कच्चे लेने हैं, उबालने का छीलने का कोई झंझट नहीं है। बस रफली सा तोड़कर मिक्सी के जार में डाल दिया। उसके साथ ही दो हरी मिर्ची डाल दी। लहसुन खाते हैं तो कुछ कलियां लहसुन की डाल दें और साथ ही आधा इंच जितना अदरक का टुकड़ा डाल दिया। एक बार इन चीज़ों को हल्का सा क्रश कर लिया क्योंकि बाद में थोड़ा सा पिसने में प्रॉब्लम करती हैं। और उसके बाद मैंने ले लिया आधा कप जितना बेसन। बेसन आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बस आधा कप बेसन। और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे दो बड़ी चम्मच भर के, जो नॉर्मल घर में चम्मच होती है वो वाली तीन ले सकते हैं, अगर बड़ी हैं तो दो लीजिए। और आधा कप पानी डालकर अच्छे से ब्लेंड कर लें और इस तरीके से एक आप फाइन साइज़ का पेस्ट बनाकर तैयार कर लें। ना तो आपको इसमें कोई चीज़ दिखाई दे रही है, जैसे आलू, अदरक, लहसुन सब बढ़िया पिस चुके हैं। लेकिन अभी हमारा जो ये घोल बनकर तैयार हुआ है काफ़ी गाढ़ा है, तो मिक्सी के जार को धो के थोड़ा सा पानी डाल दिया। साथ ही बेसिक से मसाले टेस्ट के हिसाब से नमक, लाल मिर्चें और एकदम छोटी-छोटी काट के मैंने शिमला मिर्च लिया है। चीज़ें आपको बहुत कम कम डालनी है और साथ ही बारीक काट के ही मैंने प्याज लिया है, खूब सारा हरा धनिया। साथ ही टेस्ट बढ़ाने के लिए डाल दीजिए थोड़ी सी काली मिर्चें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट करेंगे। और बस हमारा बैटर एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। बहुत ही tasty आपका नाश्ता बनेगा। इसके साथ खाने के लिए बनाएंगे एक स्पेशल दही वाली चटनी, जो आप किसी भी सैंडविच के साथ बना सकते हैं। तो उसके लिए मैंने आधा गुच्छी जितना हरा धनिया लिया, उसके साथ थोड़ा सा पुदीना ले लिया, रफली रफली सा कट किया, मिक्सी के जार में डाला, खूब सारी डाल दी हरी मिर्चें क्योंकि हम लाल मिर्चें नहीं डालेंगे। एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा, कुछ कलियां लहसुन की, बढ़िया टेस्ट करेंगी। और ये गया टेस्ट के हिसाब से नमक, आधा चम्मच जितना जीरा डाल दिया। और उसके बाद बारी है दही डालने की, तो तीन से चार टेबल स्पून जितना आपको इसमें जो दही डालना है वो फ्रेश डालना है। और उसके बाद ब्लेंड कर लीजिए। आपकी एकदम परफेक्ट किसी भी सैंडविच या पकौड़े के साथ खाने के लिए चटनी तैयार हो गई है। इसे आप कई दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं, ख़राब भी नहीं होती, रंग भी ख़राब नहीं होता। तो बस चलिए चटनी को एक साइड से किया। अब करते हैं नाश्ते की तैयारी।
बैटर को रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं तो अब मैंने ले लिए हैं ये चार ब्रेड स्लाइस। आप ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं, मल्टीग्रेन ले सकते हैं, वाइट ब्रेड ले सकते हैं, लेफ़्ट ओवर ले सकते हैं, यानी कि जैसी भी ब्रेड आपके पास है बस आप ब्रेड ले लीजिए और उसके बाद उसे राउंड कट कर लीजिए। आप चाहें तो स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं, लेकिन राउंड जो शेप होती है ना देखने में ज़्यादा अच्छी लगती है और वेस्टेज भी थोड़ी सी कम जाती है। तो बस ये लीजिए हमारी जो ब्रेड थी कट होकर तैयार हो गई है। और अब बैटर को देख लिया, बैटर भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है, बेसन अच्छे से फूल चुका है। अब बेसन को अच्छे से फुलाने के लिए मैं डालूँगी इसमें आधा चम्मच जितना बेकिंग पाउडर, और आपको बेकिंग पाउडर डालना है, इनो या सोडा नहीं डालना है। उसके बाद हल्के हाथ से एक बार हल्का सा मिक्स कर लें, बहुत ज़्यादा इसके बाद मिक्स ना करें। और ये देखिए बैटर परफेक्ट तैयार हो चुका है। नॉर्मली जो पकौड़े बनाते हैं या चीले बनाते हैं उससे बैटर आपको काफ़ी पतला रखना है। अब मैंने एक भारी से तवे को अच्छे से गर्म कर लिया और उस पर डाल दिया थोड़ा सा, मैंने देसी घी डाला है, आप बटर डाल सकते हैं, कोई भी नॉर्मल कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। सिर्फ एक चम्मच तेल से ही आपका नाश्ता तैयार हो जाएगा। और उसके बाद जो हमने राउंड ब्रेड कट करके रखे थे वो इस तरीके से बेसन में अच्छे से डिप कर लें और आप इसे रखते जाएं। फ्रेंड्स, इसे सीखने में भी बहुत कम समय लगेगा, ऑयल बहुत ही कम लगेगा और आप टाइम देख ही रहे हैं कि एकदम लिमिटेड लगने वाला है। और उसके बाद मैंने लिया थोड़ा सा बीट रूट, जिसे इस तरीके से पतला पतला सा कट कर लिया है, उसके जूलियंस लगा दिए, जिससे लुक थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और उसके बाद बारी है इसे कवर करके पकाने की। उससे पहले थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, ऑयल एकदम लिमिटेड डालना है, बहुत ज़्यादा आपको इसे तेल नहीं डालना है। तो कवर करके एक से डेढ़ मिनट पकाइए। एक डेढ़ मिनट में ही आप देखेंगे कि आपका जो नाश्ता था ना वो काफ़ी अच्छा सा फूल चुका है, क्योंकि हमने डाला था इसमें बेकिंग पाउडर। और ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा तो उस समय आप इसे टर्न कर दीजिए और देखिए क्या बढ़िया सा कलर आया है। एकदम क्रिस्पी सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। ऊपरी लेयर काफ़ी क्रिस्पी रहेगी और अंदर से रहेगा ब्रेड की वजह से एकदम सॉफ्ट। तो ये देखिए एकदम मिनटों में हमारा दोनों तरफ से बहुत ही चटपटा सा बहुत ही tasty नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो बारी आ गई प्लेटिंग की। तो ये रखिए अपने धनिए वाली चटनी, साथ ही रखा टमाटो केचप और ये रखिए अपने ब्रेड के रिंग्स, जो कि देखने में बहुत बढ़िया लग रहे हैं और टेस्ट इनका बहुत ही अच्छा है, एकदम ऑयल फ्री सा आप इसे समझिए। तो अब बारी है टेस्ट करने की। तो ये मैंने लगाई हरे धनिए की चटनी और साथ ही लगा लिया टमाटो केचप। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट का बना है, आप इसे टिफ़िन में रख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेगा और breakfast के लिए तो है ही बहुत बढ़िया। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों recipe अच्छी लगी होगी, इसलिए प्लीज़ अपने प्यारे प्यारे से कमेंट ज़रूर करें।
एकदम बहुत ही इजी तरीके से पर बहुत ही tasty recipe बनकर तैयार हो गई है। देखने में recipe जितनी अच्छी है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा tasty है। इसलिए एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और फीडबैक में मुझे भी बताएं recipe कैसी लगी किसी और वीडियो में।